विवादों में घिरे बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेंद्र शास्त्री काफी चर्चा में है। पंडित धीरेंद्र शास्त्री को जान से मारने की धमकी मिली है। धीरेंद्र शास्त्री के चचेरे भाई लोकेश गर्ग के मोबाइल पर धमकी भरा कॉल आया। कॉल करने वाले ने खुद को अमर सिंह बताया। उसने कहा कि मेरी बात धीरेंद्र शास्त्री से करवा दो। बात न हो पाने की वजह से उसने कहा कि तुम धीरेन्द्र की 13वीं की तैयारी कर लेना और फोन काट दिया। फरियादी की शिकायत पर पुलिस ने एफआईआर दर्ज करके मामले की जांच शुरू कर दी है।
छतरपुर के थाना बमीठा अंतर्गत एक आवेदक हैं लोकेश गर्ग जी, जो कि धीरेंद्र शास्त्री जी के रिश्तेदार हैं। उनके द्वारा एक आवेदन लिखित तौर पे दिया गया है कि उनके पास एक फ़ोन आया था, जो फ़ोन या जो कॉल करता थे उनके द्वारा ये कहा गया कि हमारी जो बात है वो धीरेंद्र शास्त्री जी से करा दीजिए, परंतु जब वो बात नहीं करा पाए, उसने बोला उसे काफ़ी समस्या है और उसकी बात होना बहुत ज़रूरी है, पर जब वो नहीं उससे बात कराया और बोला कि वो यहाँ छतरपुर में ना होकर Raipur में है, तो वहाँ उसका जो वो है वो काफ़ी बिगड़ गया और उसने लगातार ये बोला कि आप मेरी बात कराइए, नहीं तो मैं कुछ भी कर जाऊँगा और जो हो पाएगा मेरे से वो करूँगा। तो उसी के आधार पे 506 507 की कायमी आवेदक के द्वारा कराई गई है और अभी तक ये कायमी जो है अज्ञात अमर सिंह हैं जिनके की गई है। इसमें जांच कुछ विषयों तक बाकी है और जैसी जांच होती है तथ्य सामने निकल के आते हैं उससे अवगत कराया जाएगा।
आपको बता दें कि Nagpur में अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति ने Dhirendra Krishna Shastri पर एक कार्यक्रम के दौरान चमत्कार करने के नाम पर अंधविश्वास फैलाने का आरोप लगाया था। इसको लेकर पुलिस को केस दर्ज करने की दरख्वास्त दी गई थी। इस समिति का दावा था कि धीरेंद्र शास्त्री एफआईआर के डर से 2 दिन पहले ही कथा को समाप्त कर Nagpur से चले गए। हालांकि इसके बाद आरोप लगे कि पंडित धीरेंद्र शास्त्री 2 दिन पहले ही अपनी कथा खत्म करके वापस आ गए। इसके बाद पंडित धीरेंद्र शास्त्री ने सभी आरोपों को खारिज करते हुए समिति वालों को Raipur के दिव्य दरबार में आने की चुनौती दे डाली। छतरपुर से लोकेश चौरसिया की रिपोर्ट, MP Tak.